Good morning dear students. तो आज जो है वो हम अपना पहला जो लेक्चर है वो शुरू करते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट्स में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि अभी मैंने पीरियोडिक टेबल जो है वो आपको फोकस किया हुआ है। तो एक ज़रा इसमें जो है वो हम थोड़ी सी इसमें इंट्रोडक्शन से देखेंगे कि कौन कौन सी जो है वो हमारे पास जो है वो सीरीज़ होती हैं। तो देखो इसमें जो है वो सबसे पहला एलिमेंट जो होता है वो है स्कैंडियम, टाइटेनियम, और ये सीरीज़ कंटिन्यू करती है अप टू जिंक तक। सिमिलरली हमारे पास जो सेकंड ट्रांजिशन सीरीज होती है वो यट्रियम से लेके कैडमियम तक जो है वो प्रेजेंट होती है, ठीक है। और उसके बाद जो है वो थर्ड ट्रांजिशन सीरीज हमारी लेंथेनम से शुरू होगी और ये हमारे पास चलेगी मरकरी तक, ठीक है। सिमिलरली हमारे पास चार ट्रांजिशन सीरीज जो होती हैं, ठीक है। तो इसमें जो है वो आपको मेनली जो है वो इन एलिमेंट्स को जो है वो चारों सीरीज को जो है वो याद करना है। कैसे याद करना है ये भी हम अभी जो है वो देखेंगे। तो अब जो है वो इसमें आपको जो है वो एक पूरा इंसाइट जो है वो पता होना चाहिए पीरियोडिक टेबल का कि पूरे के पूरे पीरियोडिक टेबल में जो है वो टोटल आपके पास जो ग्रुप होते हैं वो 18 ग्रुप होते हैं, ठीक है। तो आईयूपीएसी ने जो है वो लेटेस्टली इन ग्रुप्स का नंबर जो है वो डिजिट में जो है वो रखा हुआ है, जैसे group one, group two, group three and so on. ये नंबरिंग जो है वो कंटिन्यू की गई है और ये कंटिन्यू की गई है 18 ग्रुप तक, जिसको जो है वो हम लास्ट में नोबल गैसेज जो है वो बोलते हैं, ठीक है। लेकिन अमेरिकन स्टाइल में जो था वो इसको रोमन की फॉर्म में लिखा गया था। तो रोमन में जो है वो आप इसको कैसे याद रख सकते हैं, one A, second A and third A, fourth A, so on up to eighth A, ठीक है। तो आपने रोमन में फर्स्ट ए, सेकंड ए और इसको third A, fourth A, fifth A, sixth A, seventh A and eighth A, ठीक है। तो ये वाला जो हमारा एटीन वाला होता है इसको हम एट्थ ए बोल देते हैं, ठीक है। तो इसी सिमिलरली तरीके से, इसी तरीके से जो है जो बी सीरीज होती है उसको भी जो है वो हम आठ तक जो है वो ले जाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट बी हमारे पास कॉपर वाली होती है, सेकंड बी हमारे पास जिंक वाली होती है और हमारे पास जो है वो थर्ड बी ये फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ, ठीक है। आपने ध्यान ये रखना है कि एट्थ जो होती है it is a combination of three groups, iron, cobalt, nickel. इसमें ना कोई ए होगा ना आपके पास कोई बी होगा, ठीक है। तो ये जो है वो एक ओल्ड मेथड था, ठीक है, इसको अमेरिकन मेथड भी बोला जाता है रोमन में, लेकिन वो आपसे पूछ सकता है कि कौन सा एलिमेंट जो है वो कौन से ग्रुप को जो है वो बिलोंग करता है, ठीक है। ये दोनों ही एक्सेप्टेड हैं। तो अब जो है वो आपको जो है वो मैं डी ब्लॉक और F block, D block elements का जो है वो इस टॉपिक को हम शुरुआत करते हैं। तो मैंने कुछ इसमें जो है वो नोट्स ऑलरेडी जो है वो बनाए हैं, तो मैं ये आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो यही पीरियोडिक टेबल जो है वो मैंने इसमें जो है वो कॉपी किया हुआ है, तो आप ये देख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो आपके पास चार सीरीज होती हैं, ठीक है, ये आपके पास स्कैंडियम, यट्रियम, लेंथेनम और actinium, ठीक है। ये चार सीरीज हैं आपके पास ट्रांजिशन एलिमेंट्स की, ठीक है। तो जो फोर्थ सीरीज होती है ये आपके पास जो है वो इसको इनकम्प्लीट हम जो है वो बोलते हैं, ठीक है। ये हमारे पास अभी इनकम्प्लीट है क्योंकि 118 एलिमेंट जो है वो अभी तक रिपोर्टेड है। ये सीरीज जो होती है वो आपके पास रेडियो एक्टिव होती है and has been studied very less commonly, ठीक है, as comparison to these three. तो हमारा फोकस जो होगा वो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ट्रांजिशन सीरीज पे ज़्यादा होगा। फोर्थ रेडियो एक्टिव एलिमेंट होने की वजह से जो है वो ज़्यादा स्टडी नहीं की गई है, ठीक है। हालाँकि हमारे पास टोटल ट्रांजिशन सीरीज जो है वो टोटल कितनी है, चार है, ठीक है। और एक और बात इसमें इंपॉर्टेंट ध्यान दें कि जो हमारे पास जो है वो ये हॉरिजॉन्टल जो रोज होती है इनको हम पीरियड बोलते हैं, ठीक है। तो जो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज हमारी शुरू हुई वो हमारी फोर्थ पीरियड से शुरू हुई है, ठीक है। और फिफ्थ, सिक्स्थ एंड सेवन, ये जो चार पीरियड हैं इन्हीं में ये ट्रांजिशन एलिमेंट्स या डी ब्लॉक एलिमेंट्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो है वो इसमें हम इसको जो है वो वन बाय वन डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो जो हमारे पास जो ब्लॉक होता है of element, it is decided by the last electron that enters into the elements, ठीक है। तो हम डी ब्लॉक एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं तो इस केस में जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है उसी को हम डिफरेंशिएटिंग इलेक्ट्रॉन भी बोलते हैं। तो उसमें जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है वो हमारा एंटर करता है इनटू द डी सबशेल, उसी को जो है वो हम पेनल्टीमेट शेल बोलते हैं। Hence all the elements belong to the D block elements, ठीक है। Since D subshell can accommodate only 10 electron, D subshell की जो कैपेसिटी होती है वो 10 इलेक्ट्रॉन्स की होती है। आपको पता है डी सबशेल में 5 ऑर्बिटल होते हैं, तो एक ऑर्बिटल में 2 इलेक्ट्रॉन आएँगे, तो इसकी कैपेसिटी 10 इलेक्ट्रॉन्स की होती है। Hence this block consist of 10 groups, ठीक है। तो इसमें जो है वो 10 ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं, 10 वर्टिकल कॉलम जो है वो प्रेजेंट होते हैं, जैसा कि हमने आपको अभी पीरियोडिक टेबल में बताया, ठीक है। तो ये ब्लॉक जो जो इसमें जो ग्रुप्स होते हैं, ठीक है, वो हमारे पास कितने होते हैं, 10 वर्टिकल कॉलम जो है वो इसमें प्रेजेंट रहते हैं, और ये तीन ग्रुप 3 से लेके ग्रुप 12 तक जो है प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ध्यान रखना इसमें ऑल आर मेटल्स, इसमें कोई भी नॉन मेटल नहीं होती, ठीक है। एंड द डी ब्लॉक जो है it consist of 4 series, जैसा ये मैंने आपसे डिस्कस किया, and fourth series is incomplete at it contains all the synthetic element. Synthetic elements are man made elements होते हैं, इसको हम लेबोरेटरी में बनाते हैं। न्यूक्लियर जो है वो फिजन रिएक्शन से जो है वो हम मैनी जो है वो इसमें कंपाउंड जो है वो सिंथेसाइज करते हैं लेबोरेटरी में, तो सारे के सारे वो कैसे हैं, रेडियो एक्टिव हैं और ये सिंथेटिक हैं फोर्थ सीरीज के, ठीक है। The element of the group 3 scandium, yttrium, lanthanum and actinium and group 12 zinc, cadmium, mercury. Means जो फर्स्ट आपके पास जो ग्रुप होता है ट्रांजिशन एलिमेंट्स का और जो लास्ट ग्रुप होता है twelfth are refer to as non typical transition elements and the other Group four to group eleven are called as typical transition elements, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है कि जो आपके पास पीरियोडिक टेबल में अगर मैं आपको बताऊँ तो ये जो आपके पास ये ग्रुप होता है स्कैंडियम, यट्रियम, लेंथेनम, ठीक है, और आपके पास जो है वो जिंक, कैडमियम एंड मरकरी, ये जो दो ग्रुप्स हैं, एक बिल्कुल फर्स्ट और एक लास्ट वाला, इनको जो है वो हम बोलते हैं नॉन typical transition elements. और ये जो बीच वाले जो हमारे पास जो एलिमेंट्स बच गए, इन्हीं को हम बोलते हैं typical transition elements, ठीक है। इसका रीजन भी मैं आपको बता देता हूँ, इसका रीजन ऐसा क्यों होता है। जो एलिमेंट्स होते हैं scandium, yttrium, lanthanum, actinium and zinc, cadmium, mercury differ in their properties from the other transition elements, ठीक है। इनकी प्रॉपर्टीज में जो है वो डिफरेंस होता है as comparison to the other transition elements, ठीक है। जैसे example, their compounds are uniformly trivalent, इनके मैक्सिमम कंपाउंड जो होते हैं वो आपके पास ट्राइवेलेंट होते हैं, scandium three positive, yttrium three positive, lanthanum three positive, actinium three positive. और जिंक, कैडमियम, मरकरी ये आपके पास प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होते हैं, तो इतनी ज़्यादा वेरिएशन नहीं होती, इनकी फिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट होती है प्लस थ्री और इनकी प्लस टू होती है, ठीक है। डायमैग्नेटिक होते हैं, इनमें जो है कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं प्रेजेंट होता एंड कलरलेस होते हैं, जबकि बाकी जो transition elements होते हैं वो आपके पास वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो पोजेस करते हैं, कलर्ड कंपाउंड बनाते हैं, इनके पास कलर्ड आयंस होते हैं and most important they are paramagnetic, उनमें जो है वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है। That is why ये जो दो ग्रुप्स हैं हम इनको बोलते हैं non typical transition elements. ये इस साल 2020 में भी क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, किसी एग्जाम में जो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पेपर था कि what are typical transition element and non typical transition elements, explain with reason और एग्जाम्पल, ठीक है। तो आपको जो है वो ये कोड करना है, ठीक है। इसके बाद जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो हमारे पास एक क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि मैंने इसको यहाँ पे लिखा हुआ है कि is there any difference in the calling the transition elements और डी ब्लॉक elements, because कई बार हम transition elements बोलते हैं और डी ब्लॉक elements बोलते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर है yes, there is a difference in calling transition और डी ब्लॉक elements, ठीक है। What is the difference, ठीक है। First of all you understand the what are the transition element, what is the exact definition, ठीक है। जो आईयूपीएसी ने इसकी डेफिनेशन दी, transition elements जो है वो वो एलिमेंट होंगे, ठीक है, it is, मैं पढ़ देता हूँ इसमें से, it is an element that has incompletely filled d subshell और orbital either in their elementary state और इन कंबाइंड स्टेट, ठीक है। ये क्या बताना चाह रहा है आपको, ये बोल रहा है कि transition elements वो एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, जिनके पास डी सबशेल या जिसको हम डी ऑर्बिटल भी कई बार बोल देते हैं, डी सबशेल जो होता है वो आपका पार्शियली फील्ड होता है, ठीक है। इनकम्प्लीटली फील्ड का मतलब होता है कि वो पार्शियली फील्ड है, ठीक है। बेटर वर्ड है कि वहाँ पे उसको हम यूज़ करेंगे कि they are partially filled. Partially filled का मतलब ये होता है कि डी ऑर्बिटल जो है वो ना तो आपके पास इसमें कंप्लीटली फील्ड नहीं होना चाहिए। ऐसे एलिमेंट्स को हम बोलते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट्स, ठीक है। डी जीरो होगा तब भी वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं कहलाएगा, डी टेन होगा तब भी वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं कहलाएगा। तो कंडीशन क्या हुई ट्रांजिशन एलिमेंट की कि डी वन से लेकर डी नाइन तक किसी भी एलिमेंट में अगर ये कॉन्फ़िगरेशन हमें मिलती है तो वो हमारे पास ट्रांजिशन एलिमेंट कहलाएगा। अब वो डी वन से लेकर डी नाइन वाली कॉन्फ़िगरेशन जो होती है वो उसकी एलिमेंटल स्टेट में भी हो सकती है। एलिमेंटल स्टेट होती है जैसे वो नेचर में एग्जिस्ट करेगा प्योर फॉर्म में, इन एलिमेंटल स्टेट में भी हो सकती है और either in their combined state. Combined state होती है कि जैसे मान लो उसने कोई कंपाउंड बना दिया, ठीक है, किसी अदर एलिमेंट के साथ, तो उसमें उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट भी हो सकती है, ठीक है। तो आइदर इन फ्री स्टेट और आइदर इन कंबाइंड स्टेट उसके पास क्या होना चाहिए, पार्शियली फील्ड डी ऑर्बिटल होना चाहिए। तो ऐसे एलिमेंट्स को हम क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट्स बोलते हैं, ठीक है। तो अब जो है वो डी ब्लॉक एलिमेंट्स कौन हुए फिर? डी ब्लॉक एलिमेंट्स की जो डेफिनेशन आती है in which the last electron enters into the D subshell, हम उनको जो है वो डी ब्लॉक एलिमेंट्स बोलते हैं, ठीक है। एक बात मैं आपको क्लियर कर दूँ, जो भी आपके पास ये एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, स्कैंडियम से लेके जिंक तक, ये जो भी आप चार सीरीज देख रहे हैं ये सारे के सारे डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं, क्योंकि इनमें जो लास्ट इलेक्ट्रॉन एंटर करता है वो किसमें एंटर करता है, डी में एंटर करता है, ठीक है। तो ये जितने भी आपको एलिमेंट्स दिख रहे हैं ये कौन से एलिमेंट हैं हमारे पास, डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं। कौन से एलिमेंट्स हैं, डी ब्लॉक, क्योंकि सब में इलेक्ट्रॉन डी सबशेल में ही जाएगा, ठीक है। तो ट्रांजिशन एलिमेंट्स को के एग्जाम्पल फिर क्या आएँगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया कि सारे के सारे हमारे पास एलिमेंट्स क्या हैं, ये डी ब्लॉक हैं, क्योंकि सब में इलेक्ट्रॉन लास्ट में जो एंटर करेगा वो डी में एंटर करेगा, ठीक है। तो अब जो है वो हमारे पास जो है वो ट्रांजिशन एलिमेंट का मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। ट्रांजिशन एलिमेंट्स में जो है वो हमारे पास जो है आएँगे हमारे पास स्कैंडियम से लेके हमारे पास ये आ जाएगा कॉपर तक। कहाँ से आ जाएगा, स्कैंडियम से लेके कॉपर तक, ठीक है। तो जो लास्ट आपके पास जो ग्रुप होता है zinc cadmium, zinc cadmium and mercury, ये जो हमारे पास जो एलिमेंट्स होते हैं ये हमारे पास ट्रांजिशन एलिमेंट्स नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि इनके पास जो है वो फुल्ली फील्ड जो है वो डी टेन सब शेल होता है, इन their elemental state में भी होता है। आपको पता है इनकी कॉन्फ़िगरेशन जब आप देखोगे तो उसमें three D ten, four D ten, five D ten होगा। तो जब इसमें डी ऑर्बिटल पार्शियली फील्ड नहीं है तो ये आपके पास जो है वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं कहलाएँगे, ठीक है। या आप इनकी कंबाइंड स्टेट में बात करें, कंबाइंड स्टेट का मतलब होता है इनकी ऑक्सीडेशन फॉर्म में। जैसे मान लो हमारे पास कोई कंपाउंड है, जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ जिंक क्लोराइड।
ठीक है, तो ये इसकी कंबाइंड फॉर्म आएगी। तो इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो जिंक की होगी प्लस टू। तो अगर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट भी होगी तब भी इसके पास जो है वो इसके आउटर मोस्ट कॉन्फ़िगरेशन आएगी थ्री डी टेन, ठीक है। फोर एस के क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन निकल जाएँगे तो इसके पास थ्री डी टेन आएगी, still it do not have partially filled d orbitals, ठीक है। Similarly true with cadmium two positive and mercury two positive, they do not have partially filled d orbital या incompletely filled d orbital, hence तो आपके पास जो है ये, आपके पास जो है वो ये ट्रांजिशन एलिमेंट हमारे पास नहीं कहलाएँगे, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है। इसीलिए जो है वो इनके लिए एक टर्म यूज की जाती है कि zinc cadmium mercury are also regarded as pseudo transition elements, ठीक है। उसके बाद जो है वो, अ, आपको ये क्लियर हो गया कि they are not the true transition element, they are not the true transition element but they are regarded as pseudo transition elements, ठीक है। अब आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूँ कि जैसे मान लो हमारे पास कॉपर है, तो कॉपर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमारे पास है three D ten four S one, ठीक है। तो इसका भी तो डी शेल जो है वो फुल्ली फील्ड है, ठीक है। इसका शेल देखो आपके पास three D ten fully filled है, ये पार्शियली फील्ड नहीं है, तो क्या ये ट्रांजिशन एलिमेंट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? तो इसका आंसर है कि ये ट्रांजिशन एलिमेंट होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि भले ही इसकी एलिमेंटल फॉर्म जो है वो उसमें डी ऑर्बिटल पार्शियली फील्ड नहीं है, लेकिन आपको पता है कि कॉपर का जो बड़ा फेमस कंपाउंड मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, कॉपर सल्फेट, ठीक है, कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट में जो है वो आपको पता है कि कॉपर जो है वो आपके पास जो है वो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है। किस ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है? प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है। तो जब आप दो इलेक्ट्रॉन निकालोगे, एक एस से जाएगा और एक डी से जाएगा, तो कॉपर टू पॉजिटिव का जो सिस्टम होगा, ठीक है, तो वो आपके पास होगा three D nine four S zero, ठीक है। तो आप इसको रीड कर सकते हैं, इसमें मैंने ये लिखा हुआ है पूरा का पूरा, पॉज करके आप रीड कर सकते हैं लाइन टू लाइन, तो आपको जो है वो इसका रीजन मिल जाएगा। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि कॉपर जो है ट्रांजिशन एलिमेंट है, है कि नहीं, तो आपका आंसर होगा it is a transition element. क्यों? क्योंकि इसकी कंबाइंड फॉर्म में जो कंपाउंड बनाएगा उसमें आपको पार्शियली फील्ड डी ऑर्बिटल मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कॉपर टू पॉजिटिव में तो थ्री डी नाइन इसका मिल, इसमें जो है वो कॉन्फ़िगरेशन मिलेगी, तो hence it is a transition element, ठीक है। तो अब जो है वो मैं आपके लिए एक स्टेटमेंट बनाने जा रहा हूँ, ठीक है। वो आप मुझे जो है वो, आप, आप इसकी वजह से आपको जो है बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। देखो जैसे मान लो मैंने आपको बोला कि जितने भी मेरे पास ये चार सीरीज थी, ये सारी की सारी मेरे पास क्या कहलाएँगी, डी ब्लॉक एलिमेंट्स, ठीक है। ये।